नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप लोगों को फिर से। आज एक दवा के बारे में आप लोगों को जानकारी देता हूँ, Azee 500 tablet के बारे में। ये एक antibiotic है, इसी के उपयोग, फ़ायदे, नुकसान, कीमत, ये सब हम लोग जानने वाले हैं। तो एजी की बात करें तो ये antibiotic है, Azee 500 antibiotic है। इसके अंदर जो फार्मूला होता है वो Azithromycin है। तो इसमें जो मेन दवा डली रहती है Azithromycin है। Azithromycin एक मैक्रोलाइड किस्म की antibiotic है जो कि काफ़ी सारे bacteria को मारने में काम आती है। तो ये bacterial infection में काम आएगी। तो ये आप ज़रूरी बात देखें कि आपके शरीर में अगर bacteria का इन्फेक्शन है तो ये डॉक्टर ने आपको लिखा होगा। इसका मतलब है कि ये वायरल फंगल इन्फेक्शन पे काम नहीं आएगी और ना ही किसी और बीमारी में काम आएगी। जब bacteria का इन्फेक्शन शरीर में होगा तब काम आएगी। दूसरी इंपॉर्टेंट बात, ये सिप्ला कंपनी द्वारा बनाई गई है और यहीं पे मैं आप लोगों को इसकी प्राइस भी बता देता हूँ, कीमत भी बता देता हूँ। आप ये समझो कि जैसे Azee tablet है, ऐसे ही दूसरी भी टैबलेट होंगी जिनके अंदर ये Azithromycin होगा। ये आपको रफ एक एस्टिमेट बताता हूँ कि पच्चीस रुपये पर टैबलेट आपको लगभग मिलेगी। अच्छी बात यह है कि ये दवा ऐसे कॉम्बिनेशन में आती है जैसे कि पांच दवाइयाँ हैं, ऐसे या तो पांच दवाइयाँ या तो तीन दवाइयाँ, ये दो तरीके से ही मिलती है। तो इसका जो डोज रहता है तीन से पाँच दिन तक रहता है और इसका जो डोज है, डोज की भी यहीं पे बात कर लेते हैं। तो ये एडल्ट की अगर बात करें, जो Azee 500 है, ये आप एडल्ट को लिखी जाएगी, वयस्क को लिखी जाएगी, तो दिन में एक टैबलेट ओडी चलेगी और इसको पाँच दिन, तीन दिन, सात दिन ऐसा ले सकते हैं। पहले दिन कई डॉक्टर सुबह शाम भी लिख देते हैं। तो ये डोज की बात है। वैसे मैं थोड़ी सी और जानकारी दूं इस एजी के बारे में, तो ये एजी जैसे 500 मिलीग्राम की है, वैसे ही आपको 250 मिलीग्राम की भी टैबलेट आ सकती है, जो कि कुछ बीमारियों में लिखी जा सकती है। नॉर्मली 500 मिलीग्राम और एजी का सिरप भी आता है, बच्चों के लिए आता है, तो 200 मिलीग्राम होता है या हंड्रेड मिलीग्राम वाला भी होता है। तो ये ज़रूर देखना रहता है कि ये कौन सा मिलीग्राम वाला, उस हिसाब से इसका डोज चलता है। तो कहने का मतलब है कि जो सिप्ला कंपनी बनाती है वो टैबलेट बनाती है 500 मिलीग्राम, 250 मिलीग्राम और सिरप भी बनाती है। अब ये कैसे काम करेगी, how it works, इसकी बात करें। Azee tablet अगर आपको दी है तो कैसे काम करेगी, ये जैसा कि बात हुई कि bacteria को मार देगी। अभी bacteria में एक तरीके से हम लोग इसको ब्रॉड स्पेक्ट्रम antibiotic कंसीडर करते हैं, मतलब काफ़ी तरह के bacteria मारती है। तो ग्राम पॉजिटिव bacteria जो होते हैं स्पेशली उस उन पे बड़ा इसका अच्छा असर है, और कुछ कुछ ग्राम नेगेटिव, कुछ फ्यू ग्राम नेगेटिव। तो ये आ, इम्पॉर्टेंट बात आप लोग जानें, मतलब शरीर में बैक्टीरियल का इन्फेक्शन होगा तो ही ये उस पर काम करेगी। और जो bacteria होते हैं, जैसे ये मान लीजिए कि bacteria है, तो ये bacteria को कैसे मारती है, उसके ये प्रोटीन सिंथेसिस को रोकती है। प्रोटीन सिंथेसिस, प्रोटीन नहीं बनाने देती bacteria को। तो ये जो मैक्रोलाइड किस्म की ये एजी Azithromycin जो दवा है, एजी नाम से जो आती है, वो bacteria के प्रोटीन को नहीं बनने देती है। बाकी ये antibiotic दूसरे तरीके से भी काम करती हैं। तो मतलब आपको ये समझ जाना चाहिए कि जो ये Azithromycin लिखी जाएगी, सिर्फ अगर शरीर में bacteria का इन्फेक्शन है तभी काम आएगी। काफ़ी सारे लोग ये पूछते हैं कि क्या ये दवा दर्द में काम आती है, क्या ये दवा बुखार की है, क्या ये दवा खांसी की है। तो अगर दर्द बुखार खांसी आपको bacteria के इन्फेक्शन के कारण है तब तो काम आएगी, लेकिन bacteria का इन्फेक्शन नहीं है तब ये इन किसी भी बीमारी में काम नहीं आने वाली है। ये अगर bacteria के इन्फेक्शन के कारण दर्द बुखार खांसी होगा तभी ये दवा काम आएगी, ये ज़रूरी बात आप जानें। चलिए अब इसके यूज की बात करते हैं। Azithromycin tablet है, इसका हम लोग उपयोग समझते हैं। सबसे इम्पॉर्टेंट उपयोग है इसके गले के इन्फेक्शन में। आप लोगों को गले के इन्फेक्शन के लिए लिखा गया होगा। इसके अलावा यहाँ पे टॉन्सिल होता है, फेरिंग्स में फेरेंजाइटिस है, नीचे ब्रोंकाइटिस होती है, तो इसके लिए दांत का इन्फेक्शन है, डेंटल इन्फेक्शन, उसमें लिखी जाएगी। और यहाँ पे देखें आप, ये निमोनिया है, फेफड़े का इन्फेक्शन। तो bacteria का इन्फेक्शन अगर फेफड़े में होता है, फेफड़े के रास्ता में ब्रोंकस में होता है, गले में होता है, सोर थ्रोट, टॉन्सिल में हो, फेरिंग्स में हो जाए, दांत में हो जाए, तो इसके काम आएगा, क्योंकि यहाँ पे ग्राम पॉजिटिव bacteria के कारण ही इन्फेक्शन इधर होता है। दूसरी एक जो कॉमन इसका यूज है, यह गले के अलावा अगर सांस के रास्ते के अलावा देखा जाए, फेफड़े के अलावा, तो ये किडनी है। किडनी में इसको हम लोग जैसे यूटीआई बोलते हैं कि यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन हो गया, यूटीआई हो गया, तो पेशाब के रास्ते में इन्फेक्शन हो जाए, ये जो ब्लैडर है पेशाब की थैली में हो जाए, यूरेटर में हो जाए, किडनी में हो जाए, तो कुछ bacterial infection में इसमें भी यूज किया जाता है। हालांकि यूटीआई में दूसरी भी तरह की antibiotic होती है, तो एक इसका यूज ये भी हो गया। इसके अलावा स्किन के कुछ इन्फेक्शन होते हैं जो ग्राम पॉजिटिव bacteria से हों, जैसे कि पिंपल वगैरह या दूसरे भी स्किन इन्फेक्शन हो जाए। इसके बाद ये हड्डियों में इन्फेक्शन हो, बोन में इन्फेक्शन हो सकता है, ये किसी के जॉइंट में इन्फेक्शन हो सकता है, तब लिखी जा सकती है। जैसे कि शुरू में ही बात हुई कि ब्रॉड स्पेक्ट्रम antibiotic है, तो काफ़ी तरह की बीमारियों में इसको लिखा जा सकता है। बर्न किसी को हो जाता है, किसी का शरीर जल जाता है, या सर्जरी के बाद, या दांत का ऑपरेशन है, डेंटल प्रोसीजर होता है, तो इन सब में ये Azithromycin लिखी जा सकती है। आँख के अंदर इन्फेक्शन हो, बैक्टीरियल आँख का इन्फेक्शन हो, तो उसमें भी लिखी जा सकती है। अब इसके थोड़े से नुकसान की बात करते हैं, साइड इफ़ेक्ट की बात करते हैं। तो ज़्यादातर जब ये दवा तीन दिन या पाँच दिन लिखी जाती है तो इससे कोई ख़ास नुकसान नहीं होता। एक इंपॉर्टेंट जो साइड इफ़ेक्ट देखने को मिलता है, पेट ख़राब हो जाना या पेट में दर्द हो जाना, उल्टी लगना, ये ज़्यादातर जो इम्पोर्टेंट साइड इफ़ेक्ट यही होता है, हालांकि ये अपने आप ठीक हो जाएगा जैसे दवा आपकी बंद हो जाएगी। और इसके साथ आप प्रोबायोटिक भी ले सकते हैं। प्रोबायोटिक मतलब ऐसी चीज़ जिसमें अच्छे वाले bacteria होते हैं। चूँकि ये दवा है, antibiotic है, पेट के अच्छे वाले bacteria को भी मार देगी, तो इसलिए पेट ख़राब होता है, पेट में दर्द उल्टी लगता है, तो आप साथ में अच्छे वाले bacteria बाहर से ले सकते हैं, तो प्रोबायोटिक ले सकते हैं। तो दस्त का लगना, पेट में दर्द हो जाना, भूख नहीं लगना और ब्लोटिंग, इनडाइजेशन, पेट में ज़्यादा गैस बनना, तो पेट से ही संबंधित साइड इफ़ेक्ट आते हैं इसमें। तो ये इंपॉर्टेंट साइड इफ़ेक्ट है जो कि आते हैं ज़्यादातर मरीजों को। चूँकि तीन से पाँच दिन लिखी जाती है तो ऐसे कोई बहुत परेशानी वाली बात नहीं है, आसानी से टॉलरेट हो जाती है, आसानी से खा सकते हैं। अब इस दवा अगर चल रही है, थोड़ी सावधानी की बात करें, स्पेशली ये उन लोगों में सावधानी काम आएगी जिनमें ये दवा ज़्यादा दिन के लिए चली जा रही लिखी गई है, पाँच दिन से ज़्यादा या पाँच दिन लिखी गई हो, तो उसमें एक इम्पॉर्टेंट ध्यान ये रखें सावधानी में कि अगर आपका लीवर ख़राब है, लीवर के एंजाइम बढ़े रहते हैं, सीवियर लीवर डैमेज में नहीं लिखी जाती क्योंकि लीवर के एंजाइम कुछ मरीजों में करा बढ़ा देती है। दस्त अगर लग रही है, ब्लडी Diarrhea है, तेज़ दस्त लग रही है, तो ये दवा नहीं लिखी जाएगी। मसल प्रॉब्लम है, मायस्थेनिया ग्रेविस, कुछ मरीजों में ये मांसपेशियों में वीकनेस कराती है, तो इसलिए भी ये मायस्थेनिया ग्रेविस है तो भी नहीं लिखी जाती। हार्ट रिदम की प्रॉब्लम है, हार्ट रिदम मतलब कि जो हार्ट में रिदम की समस्या, एरिथमिया रहती है उन मरीजों में, और पोटेशियम और मैग्नीशियम का लेवल कम हो, तो ये कुछ सावधानियां हैं जिनको आप डॉक्टर्स को बताएंगे तो ऑलरेडी ये दवा बदल देंगे या तो नहीं लिखेंगे, या इस तरह की समस्या है तो हमें ध्यान रखने की ज़रूरत होती है। तो ये कुछ सावधानियां हैं। और जो Azee 500 tablet या Azithromycin बोल सकते हैं, इससे संबंधित कुछ और इम्पोर्टेंट जो क्वेश्चन रहते हैं जो लोग दवा खाते हैं उसको थोड़ा सा बता देते हैं। क्या इस दवा को एक से दो दिन खा सकते हैं? तो आप ये माने कि ये दवा तीन दिन या उससे ज़्यादा ही लेना है। antibiotic के साथ इम्पॉर्टेंट बात ये होती है कि आप इसको एक दो दिन खाएंगे, हो सकता है आपको लक्षण में आराम मिल जाए, लेकिन अगली बार फिर ये दवा नहीं काम करेगी। इसलिए डॉक्टरी सलाह पे आप antibiotic है तो फिक्स दिन के लिए चलती है। अब एक क्वेश्चन ये है कि ऐसे बुखार में ले सकते हैं, तो हर तरह के बुखार में ये दवा नहीं रहती। अगर bacterial infection कारण बुखार है तो ले सकते हैं, वैसे दूसरे बुखार में ये बुखार, दर्द, खांसी, बदन दर्द की ये दवा नहीं है। इस दवा को कितने दिन तक ले सकते हैं? तो अभी बात हुई कि ये दवा को तीन दिन, पाँच दिन, सात दिन, दस दिन, ऐसा डिपेंड करता है कि बीमारी क्या है और उसकी सीवियरिटी क्या है। तो ये कुछ इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। ये क्वेश्चन ये भी आप लोग पूछते हो कि क्या इस दवा को अपने से बंद कर सकते हैं? तो जी नहीं, आप इसको अपने से ना बंद करें डॉक्टरी सलाह से, क्योंकि जिस बीमारी को लिखी गई है वो बीमारी ठीक हुई है कि नहीं ये जानना ज़रूरी है। तो ये Azee 500 tablet या Azithromycin एक antibiotic है, उसके बारे में कुछ महत्वपूर्ण बातें मैंने बता दी हैं। उम्मीद है जिनको ये दवा लिखी गई है, खाने वाले होंगे, उनको कुछ हेल्प मिल जाएगी इस वीडियो से। Thank you.